मैंने पहले से ही इस तरीके का मार्किंग कर लिया है। अब मैं इस पर इस कलर के कॉम्बिनेशन का तोरण बनाने की कोशिश करूँगी, सुंदर सा एक तोरण बनाने की। तो आइए देखते हैं कि ये कैसा बनता है। तो आप लोग भी मुझे ज्वाइन करिए, आप लोग भी बनाइए। ये देखिए, मैंने इन पैटर्न्स पे ये लेस अटैच कर दिया है और एक बॉर्डर पर भी ये अटैच कर दिया है। अब ये पूरा ब्लू एंड रेड का कॉम्बिनेशन मेरा तैयार हो गया है। अब जो है इसमें, इसके अंदर मैं अब दूसरा लेस लगाऊंगी और कुछ मिरर वर्क भी करूँगी। और जबकि ये दोनों कलर के पैटर्न को मैंने सेलेक्ट किया है, बीच में कुछ कलरफुल लेसेस डालने हैं तो मैंने ये लेस डालने का सोचा है। ये लेस डालूंगी और कुछ गोल्डन लेस की ट्राई करूँगी उसमें डालने की और उसे गॉर्जियस बनाने की। तो आइए फिर से इसको अटैच करते हैं इस पैटर्न पे। अब इसके अंदर यहाँ इसको मैं अटैच करूँगी। व्यूवर्स ये देखिए, ये मैंने लगा लिया है। अब ये लेस मैंने इसको इस तरीके से पूरे तोरण में अटैच कर दिया है। ये देखिए, अब यहाँ पे जो कट्स थे उसको मैं एक लाइनिंग दूंगी और ये पैटर्न भी यहाँ आके ख़त्म होता है, इसलिए भी यहाँ एक लाइनिंग देना अच्छा लगता है। तो जब मैं इसको इस तरीके से ढक रही हूँ, देखिए इसका कितना सुंदर लुक आ रहा है। तो ये स्टिच करके ये दोनों, इस दोनों साइड मुझे इस पट्टी को स्टिच करना होगा। स्टिच करने के बाद इस एरिया में और इस एरिया में कौन सा लेस लगाना है। फ्रेंड्स, अब मेरे पास एक ऐसा लेस है जो ये flower leaves flower leaves flower leaves करके एक लंबा लेस था, जिसको मैंने ये अलग अलग टुकड़े में काट लिया है। अब मैंने इसे, इस फ्लावर्स को यूज़ किया है इसके जगह पे। ये देखिए, ये इतना सुंदर लुक आ रहा है इसका, जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि बनारसी साड़ी का लुक आ रहा है इसमें। ये बनारसी साड़ी वाला तोरण बन गया है और लीव्स को मैंने यहाँ लगा दिया है। ये देखिए, ये दूर से मैं आपको दिखा रही हूँ कितना सुंदर लुक आ रहा है। और अब इसमें मैंने टसल्स लगा के भी टसल्स का काम पूरा कर दिया है। ये देखिए, टसल्स मैंने ब्लू कलर का ही लगाया है, क्योंकि आमतौर पर रेड हर जगह यूज़ करना थोड़ा कॉमन सा हो गया है, तो थोड़ा इसका लुक अनकॉमन देखने के लिए मैंने इसमें ब्लू टसल्स लगाए हैं, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है ब्लू कलर के इस मिरर लेस के साथ। और ये नीचे की तरफ ऑलमोस्ट ब्लू, ऊपर की तरफ ऑलमोस्ट रेड, बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो अब ये मैंने सबको स्टिच करके ये फ्लावर्स को लगा दिया है। ये देखिए, काफ़ी सुंदर लुक आ रहा है और इसको भी मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अब मैं यहाँ पे एक मिरर लगाऊँगी, जिसको कि मैंने इस बार मिरर नहीं लिया है। मिरर गम के साथ अगर अटैच सही से नहीं होगा तो निकल जाएगा, इसलिए यहाँ पे मैंने ये स्टिच करके सितारा लगाया है। ये देखिए, अभी मैं इसको स्टिच कर रही हूँ, कर रही हूँ। इससे पहले ही मैंने इसको सोचा दिखा दूँ कि ये जो मिरर है वो काफ़ी सुंदर लुक आएगा, इसका भी सितारे का लुक आएगा मिरर की तरह, और ये काफ़ी अच्छा लगेगा। तो ये जो खाली जगह पड़ा था इस पर एक मिरर सितारा अटैच कर दूंगी और बाकी के इस जगह पे कुछ थोड़ा सा जो गैप है यहाँ भी सितारा वर्क करूँगी। तो इस तरीके से ये काफ़ी और ग्लासी और ब्यूटीफुल बन जाएगा। वैसे तो मुझे ये अभी ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है, पर जब दरवाजे पे धूप पड़े या लाइट की शाइनिंग आए तो ये और ज़्यादा चमके, तो इसलिए मैं इस पर और ज़्यादा सितारा वर्क करूँगी। तो इसको मैं जल्दी से कर लूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने इस पे सारे वो जो स्टार्स थे वो मैंने लगा दिए हैं और ये जगह थोड़ा रेडिश था, थोड़ा लाइट लग रहा था, तो मैंने सोचा कि यहाँ भी एक स्टार चिपका दूँ और इसको मैं स्टिच करूँगी। अभी चिपका के मैंने प्रॉपर मेज़रमेंट कर लिया है और उसके अकॉर्डिंग मैंने चिपका दिया है और इसको और ये जगह थोड़ी सी और शाइनी हो गई है। साथ में मैंने स्टिच करते वक्त इसमें दो गोल्डन पर्ल लगा दिए हैं, जिससे कि ये काफ़ी अच्छा दिखने लगा है और ये जितना ही सजा उतना ही अच्छा दिखेगा। तो ये देखिए, यहाँ पे एक स्टार लगाया है और यहाँ पे दो पर्ल के साथ स्टार लगाए, चूँकि ये लंबा लंबा स्पेस बचा था और ये थोड़े सी ज्योमेट्रिकली भी कवर कर रहा है, तो इसमें मैंने दो पर्ल के साथ, गोल्डन पर्ल के साथ मैंने वो स्टार को पेस्ट करके फिर दोबारा स्टिच करा है ताकि वो मजबूत हो जाए। तो अभी मेरे पास दो तीन स्टार बचे हैं, तो मैं इनमें पर्ल लगा के स्टिच करती हूँ और फिर ये मेरा कंप्लीट तोरण तैयार हो जाएगा। तो मैं आपको पूरा कंप्लीट फाइनल लुक लेके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका फाइनल लुक है ना, ये बनारसी साड़ी की तरह। तो आपने कभी देखा है वेलवेट कपड़े का यूज बनारसी की तरह? ये कितना गॉर्जियस लग रहा है, है ना फ्रेंड्स? तो प्लीज़ आप भी घर पे कुछ कोशिश करिए, बनाइए। मेरा बस वीडियो बनाने का यही एम रहता है कि मैं कुछ न कुछ ऐसा शेयर करूं जिससे कि मेरी बाकी के फ्रेंड्स को, बाकी के लोगों को भी फ़ायदा हो, वो भी घर पे कुछ ना कुछ क्रिएट करें और जो भी क्रिएट करें वो ऐसा हो कि ऐसा वो बाहर शॉप पे भी खरीद कर ना मिले, जो कि उनके अपने हाथों की पर्सनल क्रिएटिविटी हो। तो अपनी क्रिएटिविटी दिखाइए और अगर आपने पहले से ऐसा कुछ बना रखा है तो प्लीज़ मुझे शेयर करिए। तो आप ये कलर कॉम्बिनेशन के बारे में आपका क्या आइडिया है आप ज़रूर बताइए। मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, तो प्लीज़ आप इसको Subscribe करिए मेरे चैनल को, क्योंकि मैं ऐसे बहुत सारे खूबसूरत आइटम्स और आपके लिए बनाने वाली हूँ। और लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी बनाएं। और तब तक के लिए नया प्रोजेक्ट मैं ढूंढने जा रही हूँ। Bye bye.